Hello friends, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Restaurant style paneer tikka masala की रेसिपी। इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है और रेसिपी तो बहुत ही आसान है। आप देख सकते हैं इसका कलर, इसका टेक्सचर कितना लाजवाब है। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम मैरिनेशन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने चार टेबलस्पून दही ली है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक, डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टीस्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टीस्पून अजवाइन, एक टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टीस्पून तंदूरी मसाला। देखिए, आप यहाँ पर तंदूरी मसाला की जगह एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और हमने इसमें जो अजवाइन ऐड की है उसे हमें क्रश करके ऐड करना है। अब ऐड कर देंगे हाफ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम पनीर को इस तरह बड़ी साइज़ के टुकड़ों में कट कर लिया है। आप पनीर के मीडियम साइज़ के टुकड़े भी कट कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे रफली चॉप की हुई शिमला मिर्च और प्याज। आप देख सकते हैं कि हमने प्याज और शिमला मिर्च को भी इस तरह से क्यूब्स में कट किया है। तो हमने एक बड़ी साइज़ की प्याज और दो मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च को बड़े पीसेस में कट करके इसमें ऐड कर दिया। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने यहाँ पर सिर्फ ग्रीन शिमला मिर्च का इस्तेमाल किया है। आप ग्रीन, येलो और रेड तीनों शिमला मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर 15 मिनट के लिए मैरिनेट करेंगे। अब हम ग्रेवी का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो दो टेबलस्पून जितना तेल हमने गरम कर लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज, टमाटर और काजू। तो हमने दो मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। साथ ही में हमने एक बड़ी साइज़ का टमाटर लिया और उसे भी बड़े टुकड़ों में कट कर लिया। और लिए हैं हमने 10 से 12 काजू। इनको हम तेल में ऐड करके हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। मतलब यहाँ पर हमें प्याज और टमाटर को रफली चॉप करना है, क्योंकि तेल में कुछ देर तक फ्राई करने के बाद हम इसे मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेंगे। देखिए, कुछ देर तक तेल में फ्राई करने के बाद प्याज और टमाटर सॉफ्ट होने लगे हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इनको रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद हमें इसका फाइन पेस्ट बना लेना है।
अब हम टिक्के बना लेते हैं। तो हमने तवे पर दो टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया। इसमें हम ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ मैरिनेशन, यानी कि पनीर, शिमला मिर्च और प्याज सबको हम इस पर ऐड कर देंगे और हमें इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। इसकी साइड्स को चेंज करते हुए हमें इसे हर तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो हमने टिक्कों को मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। टिक्के हमने रेडी कर लिए। अब हम ग्रेवी बना लेते हैं। तो तीन टेबलस्पून जितना तेल गरम करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून जीरा। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटी इलायची और दालचीनी का एक टुकड़ा। कुछ सेकंड बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ प्याज, टमाटर और काजू का पेस्ट। मिक्सी जार को खंगाल कर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। ग्रेवी को बढ़िया सा कलर देने के लिए हम इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून नमक। नमक ध्यान से ऐड करेंगे क्योंकि हमने मैरिनेशन में ऑलरेडी नमक ऐड किया हुआ है। और ऐड कर देंगे एक टीस्पून भर के धनिया पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इन मसालों को कुछ देर तक तेल में भून लेंगे। देखिए, लो फ्लेम पर हमने मसालों को 10 मिनट तक अच्छे से भून लिया। मसाले सारे अच्छे से भून चुके हैं और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। एक बार इसे चला लेंगे और इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो हमने एक गिलास जितना पानी इसमें ऐड कर दिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे तैयार किए हुए टिक्के। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने टिक्कों को फ्राई करने के लिए तवे का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो ग्रिल पैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। इसे एक बार चला लेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून Butter. देखिए, ये जो Butter है ये होममेड है। इसकी रेसिपी हमने ऑलरेडी शेयर की हुई है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब इसे ढक कर लो फ्लेम पर कुछ देर तक पकाएंगे। लो फ्लेम पर हमने इसे 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया। एक बार इसे चेक कर लेंगे। साथ ही में paneer tikka masala बनकर बिल्कुल तैयार है। गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला और ऐड करेंगे एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे सर्व कर लेंगे।
तो खाने के लिए तैयार है Restaurant style paneer tikka masala. इसे सर्व करने के बाद हम इसे बारीक कटे हुए हरे धनिया से गार्निश करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।